अपना बुरा वक्षामोशी से गुजार दो, भरना ये दुनिया सिर्फ आपका मजाग बनाती रहेगी। किसी से इतना प्यार भी मत करो, कि बाद में वो प्यार आपको जीने ही ना दे। जादा सोचना बंद कीजिए और उस दुनिया से बाहर आईए जो हकीकत में है ही नहीं। जब कोई आपको दुखा देता है, तो वो दुखा दर्द नहीं देता है, दर्द वो यकीन देता है, जो आपने उस शक्स पे किया होता है। जो इंसान हर वक्त दुख का रोना रोता है, उसके दुआर पे खड़ा हुआ सुक भी बाहर से ही वापस चला जाता है। अपने दिमाग का इस्तमाल करें, ताकि आप अपने दिल को एक अच्छी जिन्दगी दे सकें। मैं अपनी इस सदा पे थोड़ा गुरूर करता हूँ, चाहे गुसा हो या प्यार भरपूर करता हूँ। कोई कितना भी महान क्यूं नहों और कभी किसी के पीछे अंधों की तरह मत चलना। जिन्दगी में ऐसे लोग भी होते हैं, जिने हम पा नहीं सकते, सिर्फ चाह सकते हैं। मुस्कुराना तो आदत हैं हमारी, वरना जिन्दगी तो हमसे नाराज ही रहती है। ऐसा सिर्फ किसी का लाइफ स्टाइल बदल सकता है, उसके विचार और नियत नहीं। हम जिसकी जितनी फिक्र करते हैं न, अक्सर वहीं लोग हमें सबसे ज़ादा दुख देते हैं। भरोसा करो, मगर किसी के भरोसे मत रहो। आजकल तो जहर में भी इतना जहर नहीं होता, जितना जहर कुछ लोग दूसरों के लिए अपने दिल में रखते हैं। लोगों के लिए आप सरफ तब तक अच्छे हैं, जब तक आप उनकी उमीदों को पूरा करते हैं। और आपके लिए सब तब तक अच्छे हैं, जब तक आप उनसे कोई उमीद ना रखें। जो आपके साथ रहकर भी किसी और का हो, वो आपसे दूर ही रहे तो अच्छा है, यह जरूरी नहीं कि जीने के लिए कोई सहारा हो, और जरूरी तो नहीं, तुम जिसके हो वो भी तुमारा हो, जिन्दगी में आप किसी से बात करने के लिए, अभी परिशान मत रहना, क्योंक मेरा साथ छोड़ने के लिए तुमारा शुक्रिया महबबत वो नहीं जो एक गलती पर साथ छोड़ दे महबबत तो वो है जो सो गलतिया सुधार कर भी आपके साथ खड़ी रहे जिसने खर्चा कम करने की बात सोची समझ लो उसने कमाने की अकल खो दी है जो हमें भूल गए हैं उन्हें याद करना हम भी जरूरी नहीं समझते अकेले रहने में और अकेले हो जाने में बहुत परक है कुछ रिष्टों को वक्त के हाल पर छोड़ना बहतर है आखिर वक्त ही बताएगा उन्हें संभालना है या अधूरा छोड़ना है ये गल्यूग है यहां लोग अपनी परेशानी से कम बलकि दूसरों की खुशी से ज़ादा दुखी होते हैं उनको भी चाते देखा है जो जिन्दगी भर लुकने का वादा करते थे प्यार में सिर्फ इतना जरूरी है एक चुप हो जाए तो दूसरे को समझना जरूरी है दुनिया का सबसे बहतरीन मास्क पैसा है जो सबका मूँ बन करा देता है अच्छे जरूर बने लेकिन उसको साबित करने की कोशिश कभी मत करो भीड में वो मेरे हाथ को हाथ लगा कर जाते हैं कुछ लोग गले जरूर मिलते हैं पर आखर में दगा कर जाते हैं सुखी होने के चक्कर में जो पुरी जिन्दगी दुखी रहता है उसे ही इनसान कहते है दिलों की बात करता है जमाना लेकिन महब्बत आज भी जहरों से ही होती है गुजर जाएगा ये दौर भी आप जरा धीरस तो रखो जब कुशी ही ना ठहली तो गम की क्या आउकात है चोट लगना भी बहुत जरूरी था क्योंकि चक्म जैसा कोई उस्ताद नहीं होता जिन्दगी जीने का सही तरीका सिर्फ उन्हीं को आया है जिन्होंने जिन्दगी में हर चगे बादाम नहीं बलकि दुखा भाया है आप बदल गए आपकी मजबूरी होगी अब हम बदल जाएंगे इसे हमारे उसूर कहते हैं एक पल के लिए मान लेते हैं कि किस्मत में लिखे फैसले बदला नहीं करते लेकिन आप फैसले तो लीजिए क्या पता किस्मत ही बदल जाए मूर्खों से बहस करने वाला व्यक्ती बुद्धिमान नहीं हो सकता मूर्खों से निपटने का सबसे बढ़िया तरीका यह है कि उनकी तरफ ध्यान ही मत दो अभी किसी के जजबातों का मजाग मत बनाना नजाने कौन सा दर्द लेकर कोई जी रहा होता है उटा नहीं हूँ बस ठक गया हूँ इंतजार करो पहले से बहतर लोगोंगा कभी भी टाइम पास के लिए रिष्टा मत बनाओ बलकि रिष्टे के लिए टाइम निकालो जिन्दगी में मन्जिले तो मिल ही जाती है बस वो लोग नहीं मिलते जिन्हें इस दिल ने चाहा होता है जिन्दगी एक बार मिलती है ये बिलकुल गलत बात है सरफ मात एक बार मिलती है जिन्दगी हर रोज मिलती है जिसके साथ होने का गुरूर था मुझे उसी नहीं मेरे इश्क का मजाक बनाया है अक्सर अपना अपना कहने वाले दगा कर जाते हैं और मीठा बोलने वाले ही अक्सर खंजर घुप जाते हैं पता नहीं इतनी होशियारी कहां से सीखते हैं लोग साथ भी रहते हैं और जलते भी हैं रिष्टे भी निभाते हैं, दुश्वनी भी निभाते हैं मुँँ पर कुछ और और पीट पीचे कुछ और ही होते हैं गिद्ध भी कहीं चले गए हैं लगता है उन्होंने देख लिया है कि इंसान हमसे अच्छा नोचता है कुछ खास लोग थे जिंदगी में ऐसे आये जिसे जाएंगे ही नहीं और ऐसे गए जिसे कभी थे ही नहीं मजाग तो हमें बाद में बनाया जाता है पहले तो लोग हमें अपना बनाते हैं कूटे नहीं है हम, तोड़े गए है रोए नहीं है, रुलाए गए है हमें नहीं पता कि हम कैसे हैं लेकिन इतने बुरे भी नहीं हैं जितने बनाए गए है कलाश तो है वादा निभाने वाले की वरना वादा तोड़ने वाले तो हर जगह मिलते हैं कभी-कभी मन को मना लेना ही बहतर होता है क्योंकि हर जद हमें खुशी नहीं देती जो लोग अपनी गलती नहीं मानते वो आपको अपना कैसे मानेंगे पुरूर किस बात का करूँ मरने के बाद मेरे अपने ही मुझे चूने के बाद हाथ दोएंगे ये भी खासिएत हैं मुझ मे कि मैं किसी का खास नहीं वो तमसे सरवो तमसरव वही हुआ है जिसने अपनी बुराईयों को सुना है और सहा है जिसका भी साथ दो खुले आम दो विरोधी कहलाओगे गद्दार नहीं आजकर लोग हक तो जताना चाहते हैं लेकिन रिष्टा निभाना नहीं चाहते जो प्रयास करना नहीं जानते उन्हें हर समस्या बड़ी लगती है हता उनकी भी न थी शायद हम ही गलत समझ बैठे वो तरस खाकर बात करते थे और हम उसे महबबस समझ बैठे मुझे इंतिजार है जिन्दगी के आखरी पनने का सुना है कि आखर में सब ठीक हो जाता है आप किसी को भी अपनी जन्दगी का सबसे जरूरी हिस्सा मत बनाएं तो कि जब वो इंसान बदलता है तो आप उनसे नफरत नहीं करते बल्कि अपने आपसे नफरत करने लगते हैं बात बात पर गुसा करने वाले लोग वही होते हैं जिने हमेशा कुछ से ज़ादा किसी और की फिक्र रहती है बच्पन में कहानी सुनकर सोते थे आज अपनी कहानी पर रोकर सोते हैं पता नहीं क्यों छोड़के चले जाते हैं वो लोग जिने हम जिन्दगी समझ कर कभी खोना नहीं चाते दोस्त वो होता है जिसके साथ बाते खुल कर की जा सके ना कि समझ कर करनी पड़े कोई भी अपना नहीं होता यहां सब टाइम पास करने के लिए हमें अपना बनाते हैं दूर रहना है मुझे उन सब से जो मेरे साथ रह गर्वी मेरे साथ नहीं है जो तुम्हारा मूल्य ना समझे उसके सामने जबर्दस्ती कभी अपना प्रेम मन दिखाओ मुझे किसी के बदल जाने का कोई गम नहीं बस कोई था जिससे ये उम्मीद नहीं थी अच्छे लोगों का हमारी जिंदगी में आना हमारी किस्मत होती है और उन्हें संभाल कर रखना हमारा हुनर होता है अटना पीष्णा और निचोड़ा जाना अंतिम बून तक गन्ने से भेतर कौन जानता है कि मीठा होने का कितना नुकसान होता है पर बात करना था तो किसी और तरीके से करते जिन्दगी बनकर जिन्दगी ही चीन ली तुमने प्यार की कदर तुझे तब होगी जब तेरा इश्क तेरे सामने किसी और का हो जाएगा ठोकर रिखाता हूँ पर शान से चलता हूँ मैं खुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूँ करता वही हूँ जो मुझे पसंद है माना की उम्र कम है लेकिन होसले बुलंद है जिन्दगी है तो आसान कैसे होगी आसान हो गई तो फिर जिन्दगी कैसे होगी आज के युग में अमीर का अपराद गल्ती माना जाता है और गरीब की गलती भी अपराध मानी जाती है कोई ऐसा सेनिटाइजर भी बनाओ जिससे मन का मैल और दिल की नफरत भी दुल जाए इसी इनसान के पीछे भाग कर अपनी वैल्यू कभी कम मत करो क्योंकि जो आपका है वो आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा नफरत की एक बात बहुत अच्छी है कि ये महबबत की तरह जूटी नहीं होती इतनी अजीब बात है ना लोग कुछ पल खुश होने के लिए पूरी सिंदगी दुखी रहते हैं इस जिंदगी मा जैसी होनी चाहिए किसी को कोई फरक नहीं पढ़ता कि दूसरों के पास कैसी है सब को बस यहीं लगता है कि मेरी वाली सबसे अच्छी है शरारते करो साजिशे नहीं हम शरीफ जरूर हैं लेकिन बेवकूफ नहीं जब इंसान का दिल तूटता है ना सिर्फ दिल ही नहीं तूटता उसके साथ उसका भरोसा और लगाव भी तूट जाता है जो सिर्फ आप से होता है परमशत्रू से भी ज़्यादा खतरनाथ होता है गलत दिशा में भटकता हुआ मन रिष्टों को इस कदर आजमा चुके हैं कि अब अकेले पन से महबबत सी हो गई है जिसके पास जाधा अप्शन्स होते हैं वो किसी एक की फीलिंग कभी नहीं समझ पाते किसी के लिए इतना भी क्या तूटना कि खुद के लिए मुस्कुरा ही ना पाओ हमेशा किस्मत ही खराब नहीं होती कई बार हम फैसले ही गलत ले लेते हैं लोग अगर थोड़े से काबिल हो जाते हैं तो दूसरों को बेवकूफ समझने लगते हैं आदमी के शब्द नहीं बोलते बलती उसका वक्त बोलता है नजाने किस बात पे इंसान को नास है जो आकरी सफर के लिए भी दूसरों का महताज है नजर भी क्या चीज है ये उसी को ढूनती है जो इसे नजर अंदास करता है आशिक पैर पकड़ते हैं मेरे मैं महब्बत भूलाने का हुनर सिखाता हूँ तालुकात बढ़ाने हैं तो कुछ आदतें बुरी रखो एब ना हो तो लोग महफिलों में नहीं बुलाते वजह चाहे जो भी हो दोखा आखिर दोखा ही होता है रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरे की बात समझने में है खुद जैसा इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे दूरिया माइने नहीं रखती जब दिल एक दूसरे से वफादार हो आज के जमाने में ज़ादा अच्छा होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है गिराने वाले अगर अपने हो तो संभलने में बहुत वक्त लगता है आज के जमाने में लोग आपकी कदर तब करते हैं जब उनको आपकी जरूरत होती है पुश रहना सीखो इससे पहले कि उदास रहना आपकी आदत बन जाए खोई अगर आपसे कहे कि आप बदल गए हो तो 95% चांसेस यह है कि आपने सिर्फ वो चीज़े करनी बंद कर दी है जो उन्हें आपसे चाहियती बाकी आप में कुछ नहीं बदला लौटे वो लोग हैं जो रूट कर चले जाते हैं तूट कर जाने वाला कभी लौट कर नहीं आता कुछ लोग हमारा दिल रोज दुखाते हैं लेकिन फिर भी हम उनसे बात करके खुश हो जाते हैं जो अपनों के सताए होते हैं अपनों के ठुकराए होते हैं वो बहुत कढ़ोर हो जाते हैं दिल से भी और बोली से भी उम्मीद तकलीफ तो बहुत देती है पर नचाने क्यों इस दिल को फिर भी उम्मीद रहती है पनावटी रिष्टों से कई गुना बहतर है कि आप अकेले ही रहना सीखो महबत और नफरत तहने को तो दो मामूली शर्द है लेकिन यही दो शर्द इनसान को भगवान भी बना सकते है और शैतान भी बना सकते है समय बताने वाले तो बहुत मिलेगे लेकिन समय पे काम आने वाले बहुत कम मिलेगे उफान का आना भी जरूरी है जिन्दगी में अभी तो पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है मैंने हर किस्म के लोग देखे हैंँ अपनी सिंदगी में मदद लेकर शुक्रिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूफ बोलने वाले भी वक्त से पहले मिली चीज़े अपना मुल्यख हो देती है और वक्त के बाद मिली चीज़े अपना महत्व हो देती है मुझे ना जुकने का शौक है ना जुकाने का शौक है कुछ एहसास दिल से जुड़े है बस उन्हें निभाने का शौक है देखते तो यहां सभी इनसान हैं बस फर्क इतना है कि कुछ जखम देते हैं और कुछ सक्मों को भरते हैं फिर से उसी मोर सी शुरू करनी है जिन्दगी जहां सारा शहर अपना था और तुम अजनबी थे जब आप बोलते कम और सुनते ज़ादा हो वो आप लोगों को ज़ादा पसंद आने लगते हो अरे मन होना चाहिए किसी से बात करने का वक्त तो अपने आप मिल जाता है जिन्दगी में पच्ताना छोड़ो बलकि कुछ ऐसा करो कि आपको छोडने वाला पच्ता है समय और शब दोनों का उप्योग लापरवाही से मत करो ये दोनों ना दुबारा आते हैं ना दुबारा मौका देते हैं ऐसे लोगों से समल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ हैं और आपके पीछे आपके खिलाफ है कभी कभी समझ नहीं आता कि अच्छे इंसान के साथ किसमत हमेशा बुरा खेल क्यों खेलती है प्यार करना एक कला है और ये प्यार कभी मत करना ये मेरी सला है इतने अफसोस की बात है जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इनसान कुट्टों की निसाल देते हैं ना हग दो किसी को इतना कि आपको तकलीफ हो जाए और ना वक्त दो इतना किसी को कि उसको गुरूर हो जाए करेले से कड़वे लोग कई बार मुसीबत में काम आ जाते हैं और शक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर दोखा दे जाते हैं जिने आपके दर्द का एहसास ही ना हो उनसे शिकायत करना बिल्कुल बेकार है जिन्दगी कितनी भी बूरी क्यों न हो जब तक कोई अपना साथ देता है तब तक सब अच्छा लगता है अर इंसान की दो कहानिया होती है एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वो जो सब से चुपाता है मौन सबसे अच्छा जवाब है उस इंसान के लिए जो आपके शब्दों का मोल नहीं समझता है जीवन में आप अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरबाद कर देगा मेरा गुसा और मेरा प्यार सरफ उन लोगों के लिए है जिने मैं अपना समझता हूँ लोग हमेशा उसे खुने से डरते हैं जो उनका होता ही नहीं है जिन्दगी में चाहिए आप दस बार फैल हो जाओ या सो बार फैल हो जाओ पर कसम खालो कि अपनी जिन्दगी में आम आदमी बन कर नहीं जीना है प्रेम बहुत दुरलब है, उसे पकड़ कर रखो प्रोध बहुत खराब है, उसे दबा कर रखो डर बहुत भयानक है, उसका सामना करना सिखो टेंशन, डेप्रेशन और बेचेनी इनसान को तभी होती है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़ादा सोचता है सबर करना दुनिया के सामने रोने से कहीं बहतर है लोग कहते हैं कि दर्द बताने से कम होता है गदर्यान जिसें अपना दर्द बताओ, वही मजा लेता है सब को अच्छा समझ लेना, यह मेरी सबसे बुरी आदत है आपके पास बस पैसा होना चाहिए क्योंकि भावनाओं की यहां किसी को कोई गदर नहीं है जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीजों से संतोष नहीं है उसे भविश्य में मिलने वाली चीजों से भी अभी संतोष नहीं होगा दूसरों को अगर अपनी जिन्दगी में कीमती बनाओगे तो आप खुद उनकी जिन्दगी में सस्ते हो जाओगे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट जितनी गिराओगे लोग आपको उतना ही और मजबूर करेंगे बुरावक आपको कमजोर नहीं बरकि चेंपियन बनना सिखाता है बस यही फर्क है हम दोनों में वो हमें फुर्सत में याद करते हैं और हमें उनकी यादों से फुर्सत नहीं मिलती वो तुम नहीं मेरी उमीदे थी जिसने मेरा सबसे ज़ादा दिल दुखाया था प्यार वादों से नहीं और एहसास से काइम रहता है कुछ दिखने की जबरदस्ती में इंसान और भी ज़ादा अधास हो जाता है अब तो मजग कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इंसान को इंसान बनाया जाए चाहे कोई कितना भी आपका अपना हो लेकिन सबसे पहले वो अपना फाइदा ही देखता है अकसर गुम हो जाया करते हैं पुराने रिष्टे एक नए रिष्टे में बन जाने के बाद कुछ लोग जूट भी इतने विश्वास के साथ बोलते हैं कि आप पहचान ही नहीं बाते कि वो इंसान आपसे जूट बोल रहा है लोगों को आपकी कदर तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है बिश्वास जीतने में तो पूरी जिन्दगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है बदलना तो तैहे हर चीज़ बदलती है किसी का दिल बदल जाता है और किसी के दिन बदल जाते हैं लोग इत्वाक से सरफ बिलते हैं लेकिन बिचरते सब अपनी मरजी से हैं भूलना सीख लीजे जनाब इसी में आपका फायदा है क्योंकि ये दुनिया भी आपके साथ यही करने वाली है एक वक्त के बाद या तो दर्द खत्म हो जाता है या इनसान ही खत्म हो जाता है चरण उनके चूने चाहिए जिनके आचरण पवित्र हो किसी की आदत होना महबबत होने से भी जादा खतरनाक होता है जो चीज आसानी से मिल जाती है न इनसान उसकी कभी कदर नहीं करता मतलब के रिष्टे जितने जल्दी बनते हैं उतने ही जल्दी तूट भी जाते हैं घ्रमंड और एहंकार की वज़े से इनसान खुद ही अपने दिश्टों को बिगाड़ लेता है इनसान कभी भीड में नहीं खोता इनसान खोता तब है जब वो अकिला होता है कमजोर होते हैं कुछ इनसान जहां गुसा आना चाहिए वहाँ पर रो देते हैं अभी कभी बहुत कुछ होता है बोलने को लेकिन मन की बार मन में ही रह जाती है मैंने कभी किसी को आजमाया ही नहीं जितना प्यार दिया उतना प्यार कभी पाया ही नहीं किसी को मेरी भी कमी कमी महसूस हो शायद खुदा ने ऐसा मुझे बनाया ही नहीं आप चाहे कितना भी शिद्ध से निभालो रिष्टे लेकिन बदलने वाला इंसान फिर भी बदल जाता है भूलने वाले तो सारे बच गए मरतों वो गए जो अपनी महपत को भुला न सके सच्चे दिल से तूट कर चाहने वाले आखिर में अकसर खुद ही तूट जाते हैं कपडों की मैचिंग बठाने से सरफ शरीर सुन्दर दिखेगा रिष्टों और हालातों से मैचिंग बठा लीजिए आपकी पूरी जिंदगी सुन्दर हो जाएगी जूठी उम्मीद देने से बहतर है इस सच बोलकर आप मना कर दो जिंदगी में गलत फहमी रखना गलती करने से ज़ादा खतरनाक होता है अगर आप खुश रहना चाहते हो तो अपनी जिंदगी के फैसले अपनी परिस्थितियों को देख कर ले दुनिया को देख कर अगर फैसले करोगे तो हमेशा दुखी रहोगे जिंदगी होती तो अपनी ही है पर इसे जीना दूसरों के लिए पढ़ता है लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्या ही पैदा करते हैं इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समिट कर रखना चाहिए आप क्या है? ये जरूरी नहीं है लेकिन आप में क्या है? ये बहुत जरूरी है पीता हुआ कल आपके दिमाग में है और आने वाला कल आपके हाथ में है मून सा जीवन है इंसान का लेकिन एहनकार सागर से भी वड़ा है यहां हर एक शक्स मुसाफिर है एक दिन यादों से भी चला चाता है पीता हुआ कल कभी वापस नहीं आता पर पीते हुए कल में लोगों का बरताव हर वक्त याद आता है लोगों से जादा उमीद मत रखो परना हमेशा उदास रहोगे और लोगों को जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा यह रिश्टे भी अजीब होते हैं बिना विश्वास के शुरू नहीं होते और बिना दोखे के खत्म नहीं होते मुसीबत के समय मदद का दिखावा करने वाले लोग अक्सर आपकी तबाही को देखकर बहुत कुश होते हैं भरूसा तो अपनी सांसों का भी नहीं है और हम इनसानों पर कर लेते हैं अब मुझे तकलीफ नहीं होती चाहे कितनी ही उचाईयों से मुझे किराया जाए क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया है जिन पर मुझे कुछ से ज़ादा यकीन था जो आपकी भावनाओं को समझ कर भी आपको तकलीफ देता हो वो आपका कभी नहीं हो सकता आपका विश्वास चट्टान भी हिला सकता है और आपका शक आपके रिष्टों में चट्टान खड़ी कर सकता है आपका भी ये मत सोचो कि आप अकेले हो बल्कि ये सोचो कि आप अकेले ही काफी हो जाया ना करो अपने अर्फाज हर किसी के लिए बस खामोश रह कर देखो कि आपको समझता कौन है एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान दर्द सहना भी सीख जाता है रूटने का हग तो अपने ही देते हैं परायों के सामने तो मुस्कुराना ही पड़ता है किसी को चाहना गलत नहीं होता लेकिन किसी को चाहकर छोड़ देना बहुत गलत होता है मैं जब डूबा तो समंदर को भी हैरत होई यह अजीब शक्स है किसी को पुकारता ही नहीं जो इंसान हमेशा खामोश रहता है वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है सच्चा प्यार अक्सर गलत लोगों से ही होता है केवल जिद की एक गाट खुल जाए तो उलजे हुए सारे रिष्टे सुलच जाए सबर की एक बात बहुत अच्छी होती है जब वो आ जाता है तो फिर किसी चीज़ की इच्चा नहीं रहती अच्छे लोग खुशियां दे जाते हैं और बुरे लोग सबक दे जाते मतलब से भरी दुनिया में तुम किसी एक का होना चाहते हो तो खुद को दर्द देने के लिए तयार रहना किसी भी इंसान को अगर जादा सुधारना चाहोगे तो वो आपका ही दुश्मन बन जाएगा तुम्हें हर पल उसकी याद उसकी बाते सताती है जिसे तुम्हारे होने और ना होने से पुई फर्क नहीं पड़ता चाहे कुछ ठीक नहो पर सब ठीक है अब ये कहने की आदत पड़ गई है खुद को इतना कमजोर मत होने दो जो तुम्हें किसी और के एहसान की जरूरत पड़े इतनी भी सादगी से ना मिला करो सबसे ये दावर अलग है ये लोग अलग है घडिया लोगों की सबसे बड़ी पहचान यही होती है कि आप उन्हें जितनी जादा अज़द दोगे वो आपको उतनी जादा तकलीफ देंगे खत्म कर दो उस महबबत को जो आपके हिस्से का वक्त किसी और को देने लगे एक वक्त था जब हम हसकर उठा करते थे और आज कई बार बिना मुस्कुराई ही शाम हो जाती है अकेले रहना तुम्हें ये भी सिखाता है कि वास्तों में तुम्हारे पास खुद के अलावा और कुछ भी नहीं है उसे चोड़ देना ही सही है जिसे आपकी कीमत ही पता नहो जो करीबी थे कमबक्त वही फरेबी थे कभी किसी को खास मत समझना क्योंकि सारी परेशानियों की जड़ यहीं से शुरू होती है घमंड भरी बाते करके किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए क्योंकि समय घमंड भी तोड़ देता है और बात करने लायक भी नहीं चोड़ता दूसरों की जिन्दगी में अपनी जगए डूनना बंद कर दो विश्वास रखो आप हमेशा खुश रहोगे यहने बहुत करीब से देखा है रिष्टों को लोग यहां पल भर में ही पराया कर देते हैं उन गलतियों की कोई माफी नहीं होती जहां आप जानते हैं कि क्या सही है क्या गलत है लेकिन जानते हुए भी गलत का चुनाओ करें जिन्दगी में अगर बड़ा आदमी बनना है तो छोटे लोगों के मुँ कभी मत लगना रिष्टे दूर तक चलते अगर नाराजगी की उम्र कम हो जाए जल्दबाजी में फैस्ता लेके पस्तावा करने से अच्छा है कि आप थोड़ा रुक जाओ सबर करो जो सच में तुम्हारा है वो कभी किसी और का नहीं होगा तकलीफ हकीकत ने दी है तो आप तो आज भी खुबसूरत है सही कर्म वो नहीं है जिसके परिणाम हमेशा सही हो सही कर्म वो है जिसके उद्देश कभी गलत नहीं हो अगर आपको वक्त का पता ही नहीं चल रहा इसका मतलब आपका वक्त अच्छा चल रहा है जहां पर सबकी हिम्मत खत्म हो जाती है वहीं से इतिहास रचने वालों की शुरुवात होती है कुछ अगर बदलना है तो अपना स्वभाव बदलो जगए और लोगों को बदलने से कुछ नहीं बदलेगा उनका अच्छा वक्त जरूर आता है जो किसी का बुरा नहीं चाहते रफ्तार दुगनी हो जाती है जब जिन्दगी दाओं पर लगी होती है तेरा इश्क ले गया मुझे खुदा के करीब तुझे पाने की जिद में मैंने सजदे बढ़ा दिये कैसे भुला देते हैं लोग तेरी खुदाई को हमसे तो तेरा बनाया एक शक्स भुलाया नहीं जाता जिन्दगी में कभी कभी असफल लोगों के साथ भी बैठना चाहिए तो कि उनके पास एहंकार नहीं अनुभव होता है सब्र करना दुनिया के आगे रोने से कई गुना बहतर है